नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। राजनीति में किस तरफ कब ऊँट बैठ जाए, किस तरफ कौन सी करवट हो जाए, कौन नेता कहाँ चला जाए, इसको लेकर कोई भी कयास पहले से लगाना मुश्किल है। कम से कम भाजपा में एक बड़े नेता के तौर पर, पिछड़ों के बड़े नेता के तौर पर स्थापित हुए स्वामी प्रसाद मौर्य का जो इस्तीफा है, जिस कारणों से उन्होंने दिया और उसके बाद जिस तरह से एक सीरीज होती हुई दिखाई दे रही है कि भाजपा से खास तौर से पिछड़ी जातियों के जो नेता हैं, जो विधायक हैं, वह छोड़ के दामन जाने को तैयार हैं, वह अपने आप में एक बहुत बड़ी बानगी, बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट कर रहा है। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। अब आप, हम या यूं कहिए कि जो बाकी कॉरपोरेट मीडिया है वह स्वामी प्रसाद मौर्य के अलग-अलग चेहरे दिखा रहे हैं, दल बदलू बता रहे हैं, सब कुछ बता रहे हैं। और यह हमें और आपको भी याद करना ज़रूरी है कि वह बहुजन समाज पार्टी के एक बड़े नेता के तौर पे रहे भाजपा में आने से पहले। पिछली जब चुनाव थे उस समय ये शामिल हुए थे यहाँ पर, Keshav Prasad मौर्य उन्हें लेकर आए थे, श्रम मंत्री रहे। बहुत तरह से इन्होंने पिछड़ों का जो समीकरण है वह भाजपा के साथ जोड़ा। और आज जब 2022 में चुनाव की पूरी तैयारी है, यह दिखाई दे रहा है कि जो ओबीसी नेता हैं, जो दलित नेता हैं या बाकी समुदाय के नेता हैं, उनमें बहुत बेचैनी है। बड़े पैमाने पर विधायक भाजपा का दामन छोड़कर दूसरी राजनीतिक दलों की तरफ और ख़ास तौर से समाजवादी पार्टी की तरफ बढ़ रहे हैं। पिछले एक महीने का जो ग्राफ है उसमें जो नंबर और नाम हमारे पास हैं उसके मुताबिक 17 से अधिक नेता भाजपा का साथ छोड़ चुके हैं। उनमें से कई ने आधिकारिक तौर पर सपा का दामन थामा है और कई अपने अपने कयास लगा रहे हैं। ऐसे में एक बात साफ हो गई है कि जिस तरह से विज्ञापनों की भरमार करके योगी सरकार और मोदी सरकार, मोदी जी का चेहरा, योगी जी का चेहरा देश की राजधानी दिल्ली से लेके तमाम जगहों पर छाया हुआ था और यह बताया जा रहा था, यह अवधारणा विकसित करने की कोशिश हो रही थी कि इन्हें कोई चुनौती नहीं दे सकता, ऐसा कम से कम आज की तारीख में किसी के लिए भी कह पाना मुश्किल हो गया है। Keshav Prasad मौर्य जिस तरह से जो डिप्टी सीएम हैं उन्होंने जो प्रतिक्रिया दी और जिस तरह से उनकी बौखलाहट दिखाई देती है, उससे यह साफ होता है कि भाजपा को यह अनुमान नहीं था कि स्वामी प्रसाद मौर्य ठीक ऐन मौके पर उनका साथ छोड़ देंगे। अब आप देखिए, वह बता रहे हैं कि यह तो इसी तरह के मवाली लोग हैं, इसी तरह की गुंडागर्दी करने वाले लोग हैं, यानी अपने ही लोगों को उन्होंने मवाली और गुंडा कहना शुरू कर दिया। खैर, यहाँ पर यह भी बताना बहुत ज़रूरी है कि उत्तर प्रदेश के जो डिप्टी सीएम Keshav Prasad मौर्य, जिस तरह से उन्होंने बीबीसी के एक पत्रकार को इंटरव्यू के दौरान डराया, धमकाया, जिस तरह की खबरें सामने आई, इंटरव्यू के बीच में ही बौखलाकर उन्होंने माइक को निकाल दिया, जो पत्रकार थे उनके साथ अभद्र व्यवहार किया, इससे लग रहा है कि बौखलाहट बहुत गहरी और बहुत तेज़ है, और हो भी क्यों ना। अब आप देखिए कि स्वामी प्रसाद मौर्य, इनके जाने से और इनके साथ जो पूरी की पूरी टीम है, तीन चार लोग जिनके नाम सामने आ चुके हैं, उससे एक बात कम से कम साफ है कि 12 जिलों में जहां पर उनके समुदाय पर जिसकी उसकी पकड़ बहुत तगड़ी है, 12 जिलों पर सीधा असर कम से कम अभी शुरुआती चरण में पड़ेगा। यहाँ पर उत्तर प्रदेश ओबीसी राजनीति का गढ़ रहा है और इसीलिए भाजपा ने बहुत कोशिश की कि मंडल को स्थापित करने वाली जो ताकतें हैं उसे कमंडल के साथ जोड़ा जाए। पिछला जो चुनाव था उसमें यह समीकरण अलग-अलग ढंग से जोड़ने की कोशिश की गई थी। 2022 के चुनाव से पहले हमें दिखाई दे रहा है कि ये जो मंडल की ताकतें थीं, जो ओबीसी की ताकतें हैं, जो अलग-अलग जातियां हैं, चाहे राजभर हों, चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य हों, या इस तरह के अनगिनत जो नेता, 17-18 नेता जो गए हैं भाजपा का दामन छोड़कर, वे सब इन्हीं छोटी बड़ी जातियों का प्रतिनिधित्व करते हैं और उन्हें लगने लगा है, ज़मीन के अंदर से ये कंपन आने लग गया है कि भाजपा के लिए इतना आसान यह खेल नहीं है। हालांकि हम सब जानते हैं कि राजनीति में अंततः क्या होगा, वोट कहाँ गिरेगा, गिराने वाली ताकतें कौन सी होंगी, कैसे वोट पड़ेगा, पड़वाया जाएगा, यह सब अभी दूर की कौड़ी है। लेकिन फिलहाल एक जो माहौल बना है, जिस तरह से चिंता भाजपा नेतृत्व के चेहरे पे दिखाई दे रही है और जो पीछे खाने से खबरें आ रही थीं कि योगी को लेकर, योगी की पूरी की पूरी कार्यप्रणाली को लेकर बहुत गहरा असंतोष तमाम नेताओं में है, उसकी एक झलक अभी देखने को मिली है। इस झलक ने बहुत कुछ तस्वीर में दरार पैदा की है। वह तस्वीर जो बहुत मुकम्मल और जिसके बारे में तमाम दावे थे कि काशी में इतना लंबा चौड़ा करोड़ों रुपए खर्च करके जो शो हुआ था, उसमें उसके बाद पूरा का पूरा माहौल भाजपामय हो गया है। कम से कम इस अवधारणा में गंभीर सवाल खड़े करने का काम इस इस्तीफे ने और इस इस्तीफे के पक्ष में जो लोग खड़े हुए हैं, जिस तरह से बताया जा रहा है कि भाजपा कैंप में भगदड़ तो नहीं लेकिन हलचल हो गई है और बहुत से लोग जिनके बारे में ये बताया जा रहा था कि उनकी सीटें कट सकती हैं, उन्हें दोबारा टिकट नहीं देंगे, उन्होंने बार्गेनिंग करनी शुरू कर दी है। और यह बार्गेनिंग अगर वह करने में सफल भी रहते हैं तो निश्चित तौर पर यह मानना पड़ेगा कि योगी और मोदी का जो पूरा का पूरा कब्जा बताया जा रहा था कि सब कुछ चंगा है, वैसा चंगा उत्तर प्रदेश में फिलहाल नहीं है। कानून व्यवस्था की तो बात क्या ही कहिए, हर तरफ नियम कायदे कानून की धज्जियां उत्तर प्रदेश में जिस तरह से उड़ रही हैं वह निश्चित तौर पे बेहद चिंता का विषय है। लेकिन यहाँ जो मामला मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वह बिल्कुल दूसरे ढंग का है। एक आईपीएस ऑफिसर जो कानपुर के कमिश्नर बनाए गए, असीम अरुण, वह चुनाव घोषणा के बाद वीआरएस लेते हैं, घोषणा करते हैं कि वह अब दूसरी भूमिका, दूसरी पारी खेलेंगे, मुख्यमंत्री Yogi Adityanath से मिलकर आते हैं। उनके चुनाव लड़ने के बारे में तकरीबन ब्लूप्रिंट सबके पास है, लेकिन आप हाल देखिए, वीआरएस लिया हुआ यह आईपीएस ऑफिसर अपनी वर्दी में ही संबोधित करता है, वीडियो एड्रेस करता है और बताता है कि कितनी महान यह वर्दी है और उन्होंने जो जो किया अपना गुणगान वीआरएस लेने के बाद यह आईपीएस ऑफिसर खुलेआम कर रहा है और चुनाव आयोग देख ही नहीं पा रहा है। दोस्तों, चुनाव को लेकर क्या आप और हम कत्लेआम चाहते हैं? क्या हम और आप यह चाहते हैं कि हमारे आसपास घर जलें, औरतों की इज्जत लूटी जाए, बच्चों को मारा जाए, हथियार का खुला प्रदर्शन हो? मुझे आज भी भरोसा है कि मेरे मुल्क में अधिकांश लोग, नब्बे फीसदी लोग यह नज़ारा अपनी आंखों से नहीं देखना चाहते। लेकिन कुछ लोग हैं जो यह चाहते हैं कि इस तरह का वैमनस्य, इस तरह की नफ़रत पूरे के पूरे देश में फैले और यह सब कुछ किया जा रहा है सनातन धर्म के नाम पर। जिस तरह से मामला Supreme Court में पहुंचा, वहां पर अपील गई, देश के दो प्रबुद्ध नागरिक देश की सबसे बड़ी अदालत का दरवाज़ा खटखटाने पहुंचे और उन्होंने कहा कि हरिद्वार की धरती पर जो कुछ हुआ वह खुलेआम जेनोसाइड उकसाने वाला है, इसे रोका जाना चाहिए, क्योंकि यह सिलसिला तब से लेकर अभी तक जब मैं आपसे बात कर रही हूं उसी तरह से चल रहा है। मैं यहां उन तमाम दंगाई लोगों के नाम नहीं लूंगी जो अपने आगे स्वामी लगाते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि डासना का जो पुजारी है वह हर जगह जा जा के नफरत फैला रहा है, नौजवानों को हथियार उठाने के लिए उकसाने की बात कर रहा है।
हर जगह जाके संवाददाता सम्मेलन कर रहा है और खुलेआम बोल रहा है कि मुसलमानों को इस देश में रहने का अधिकार नहीं है। ऐसे में Supreme Court ने 10 दिन का समय दिया उत्तराखंड सरकार को जवाब देने के लिए, लेकिन इसी बीच हम जानते हैं कि 23 जनवरी को इसी तरह की एक और अधर्म संसद होने की इन लोगों ने ऐलान किया है अलीगढ़ में। Supreme Court कहता है कि आप जाइए, बाकी लोगों के दरवाजे खटखटाइए और आपको ये अधिकार है कि आप कह सकते हैं, वहाँ अपील कर सकते हैं कि इस तरह की संसद ना हो, इस तरह का जमावड़ा ना हो। सवाल ये है कि इसे रोकेगा कौन? हमने देखा कि उत्तर प्रदेश के जो डिप्टी सीएम हैं, जब वह बीबीसी को इंटरव्यू दे रहे थे तो वो खुलेआम कहते हैं कि ये तो धर्माचार्यों का काम है, उन्हें काम करने दीजिए, उन्हें आज़ादी है। यानी पुलिस प्रशासन के साथ साथ जो पूरा राजनीतिक वर्चस्व है वह अपनी पूरी नंगई पर है। वह खुलकर कह रहा है कि हम इनके साथ खड़े हैं, क्योंकि फायदा सिर्फ और सिर्फ उन्हें ही है। वही जानते हैं कि जब इस तरह की नफरत होगी तभी बेरोजगारी का मुद्दा, तभी महंगाई का मुद्दा, तभी जीने के अधिकार का मुद्दा सब हट जाएगा वोटर के दिलो दिमाग से। और शायद जिस तरह से धर्म के नाम पर अधर्म फैलाने की ये खुली छूट इन मुट्ठी भर लोगों को दी गई है, उससे यह भी डर लगता है कि शायद देश का जो कानून है, देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है, वह कितना दमदार रह गया है, रह भी गया है या कुछ लोगों के लिए ही खाली डराने के लिए रह गया है। आप ईमानदार हैं? आप ईमानदार हैं? आप खुद को ईमानदार मानते हैं? भारत के ईमानदार नागरिक मानते हैं? अगर यह सवाल मैं आपसे 5 बार पूछूं तो क्या यह सवाल आपको अपने आप में एक गाली लगने लग जाएगा? आपको गुस्सा चढ़ेगा कि यह सवाल मैं आपसे क्यों पूछ रही हूं? आज की तारीख में मेरा जो पेशा है, हमारा जो पेशा है मीडिया में, उसमें कुछ पत्रकार ऐसे हो गए हैं, कुछ मीडिया घराने ऐसे हो गए हैं जिनको ईमानदारी एक गाली की तरह लगती है। और हमने देखा कि समाजवादी पार्टी के नेता Akhilesh Yadav जब इन पत्रकारों से थोड़ा मजाकिए लहजे में बोलने लगे कि मैं आपको ईमानदार पत्रकार मानता हूं, तो बहुत तगड़ी बौखलाहट हो गई और वहां पर उन्होंने मंच से जाहिर किया कि आप यह कटाक्ष कर रहे हैं, आप हम पे हमला कर रहे हैं। यह हाल उस मीडिया का है जो मीडिया सुबह शाम अवधारणा बनाने के लिए, कुछ लोगों के पक्ष में माहौल बनाने के लिए पूरी बेशर्मी के साथ काम कर रहा है। और यहाँ एक जो और बहुत दिलचस्प खबर मिली है वह खबर बताती है कि किस तरह से मीडिया पर कुछ मुट्ठी भर लोगों का कब्जा बढ़ता जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बहुत खास माने जाने वाले उद्योगपति, जिनके नाम इस देश के अधिकतर बंदरगाह हैं और बंदरगाह ही नहीं, तकरीबन सारे अहम एयरपोर्ट हैं। बिल्कुल सही, गौतम अडानी। गौतम अडानी जी ने मीडिया में अंततः प्रवेश कर लिया। उन्होंने सुभाष चंद्रा जी ग्रुप के साथ समझौता किया और अब जी न्यूज़ हमें अडानी जी के सौजन्य से देखने को मिलेगा। संजय पुगलिया जी उसके बहुत ही ईमानदार सीईओ नियुक्त किए गए हैं। यह जो ईमानदारी है हमारे आपके पेशे में, निश्चित तौर पर वह सिर चढ़कर बोल रही है। हमारे देश की वाइब्रेंट डेमोक्रेसी, वाइब्रेंट लोकतंत्र का एक पैमाना चुनाव है जो बहुत कुछ पैसे के खेल से और एक तरफा होता दिखाई दे रहा है, लेकिन तब भी जनता अपने हक का इस्तेमाल करना न भूलती है, न भूलने देना चाहिए। यह हम आपकी मदद से करते रहेंगे, लगातार पैनी निगाह बनाए रखेंगे। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि सच में जो ईमानदार पत्रकारिता है वह जिंदा रह सके। शुक्रिया।